ज्ञात कीजिए कि रेखा तीन एक्स प्लस वाई बराबर नौ बिंदुओं एक कॉमा तीन और दो कॉमा सात मिलाने वाले रेखाखंड को किस अनुपात में विभाजित करती है। हम मान लेते हैं कि दिए गए बिंदु क्रमशः ए और बी हैं। तो हमने माना कि बिंदुओं ए जिसके निर्देशांक है एक कॉमा तीन, बी जिसके निर्देशांक है दो कॉमा सात को मिलाने वाला रेखाखंड तीन एक्स प्लस वाई बराबर नौ रेखा द्वारा लैम्डा अनुपात एक के अनुपात में विभाजित होता है और प्रतिच्छेदी बिंदु के निर्देशांक P अल्फा कॉमा बीटा है। तो यहाँ हमने क्या माना है, हमने माना कि दिए गए बिंदु ए और बी हैं, जो रेखाखंड है वो ए और बी से जो रेखाखंड बनता है वो सरल रेखा तीन एक्स प्लस वाई बराबर नौ द्वारा लैम्डा अनुपात एक के अनुपात में विभाजित होता है और प्रतिच्छेदी बिंदु के निर्देशांक अल्फा कॉमा बीटा है जो कि बिंदु P है। तो चित्र से हम इसको कैसे समझेंगे कि यहाँ हमने ए बी तो मान लिया जो रेखाखंड है हमारा, जो बिंदुओं एक कॉमा तीन और दो कॉमा सात को मिलाता है, रेखा जो तीन एक्स प्लस वाई बराबर नौ है वो उसे काटती है किस बिंदु पर, P बिंदु पर हमने मान लिया, जिसके निर्देशांक अल्फा कॉमा बीटा हैं और ये जो रेखाखंड है इस सरल रेखा द्वारा लैम्डा अनुपात एक में विभक्त होता है। तो P के निर्देशांक हम अल्फा और बीटा ज्ञात कर सकते हैं। तो यहाँ अल्फा का मान क्या होगा, अल्फा का मान विभाजन सूत्र से हो जाएगा दो इंटू लैम्डा, ये दो इस लैम्डा से गुणा होगा, प्लस एक इंटू एक अर्थात एक बटे लैम्डा प्लस एक। और बीटा का मान क्या होगा, बीटा का मान होगा लैम्डा इंटू सात प्लस एक इंटू तीन बटे लैम्डा प्लस एक, ये बीटा का मान होगा। हमने यहाँ विभाजन सूत्र का प्रयोग किया, सेक्शन फॉर्मूले का प्रयोग किया, क्योंकि सेक्शन फॉर्मूले से हम जानते हैं कि यदि एक बिंदु आर पी बिंदु जिसके निर्देशांक x1 y1 हैं और Q जिसके निर्देशांक x2 y2 हैं को मिलाने वाले रेखाखंड को k अनुपात एक के अनुपात में विभाजित करता है, तो R के निर्देशांक k x2 plus x one बटे k प्लस वन और k y two plus y one बटे k प्लस वन होते हैं। तो यहाँ अल्फा का मान क्या हो गया, अल्फा P बिंदु का x निर्देशांक है लैम्डा गुणा दो प्लस एक गुणा एक बटे लैम्डा प्लस एक, बीटा का मान हो गया लैम्डा गुणा सात प्लस एक गुणा तीन बटे लैम्डा प्लस एक। हमने अल्फा और बीटा के मान ज्ञात कर लिए।
अब हम देखते हैं कि अल्फा बीटा जो बिंदु है वो इस सरल रेखा तीन एक्स प्लस वाई बराबर नौ पर स्थित है। तो यहाँ हम देखते हैं कि चूंकि P alpha plus B alpha beta सरल रेखा तीन एक्स प्लस वाई बराबर नौ पर स्थित है, अर्थात P के निर्देशांक समीकरण को संतुष्ट करेंगे। P के निर्देशांक हम अब इस समीकरण में रख देते हैं। तो अल्फा का मान x के स्थान पर और बीटा का मान y के स्थान पर हम तीन एक्स प्लस वाई बराबर नौ में रख देते हैं, क्योंकि बिंदु P सरल रेखा पर स्थित है। और मान रखने से हम क्या प्राप्त करते हैं? हम प्राप्त करते हैं कि तीन इंटू दो लैम्डा प्लस एक बटे लैम्डा प्लस वन प्लस सात लैम्डा प्लस तीन बटे लैम्डा प्लस वन बराबर है नौ। हमने क्या किया है, हमने x के स्थान पर तीन एक्स प्लस वाई बराबर नौ में x के स्थान पर तो अल्फा का मान रख दिया, y के स्थान पर हमने बीटा का मान रख दिया और इस प्रकार हमने अब एक लैम्डा में समीकरण प्राप्त कर लिया है। अब हमने लैम्डा में एक समीकरण प्राप्त कर लिया है जिससे हम लैम्डा का मान निकाल सकते हैं, अर्थात हम हमारा अभिष्ट अनुपात को ज्ञात कर सकते हैं। तो यहाँ स्पष्ट है कि लैम्डा प्लस वन लघुत्तम हो गया। लैम्डा प्लस वन लघुत्तम लेने से अंश में हमें क्या मिलेगा, तीन गुणा दो लैम्डा प्लस एक, अर्थात ये हो गया छह लैम्डा प्लस तीन प्लस सात लैम्डा प्लस तीन, ये हमने एज इट इज उतार लिया, इसका मान नौ के बराबर है। समीकरण को हल करते हैं तो ये मान क्या हो गया, तीन छः और सात तेरह लैम्डा, तीन और तीन छः, तो ये हमारा लेफ्ट हैंड साइड बराबर हो गया नौ लैम्डा प्लस एक से वज्र गुणा होगा तो ये मान हो गया नौ लैम्डा प्लस नौ, अर्थात हम प्राप्त करते हैं कि चार लैम्डा बराबर है तीन, जो कि लैम्डा का मान देता है तीन बटा चार। अब लैम्डा हमारा हम हमारा क्या है कि जिस अनुपात में लैम्डा अनुपात एक में रेखाखंड विभाजित होता है तो और लैम्डा हमने तीन बटा चार ज्ञात कर लिया है, तो हमारा जो अभिष्ट अनुपात है वो तीन अनुपात चार है।